Hello जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह पाक का शुक्र मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप सबकी दुआओं से आप सब कैसे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो जी फ्रेंड्स, आज का व्लॉग मैं स्टार्ट ले रही हूँ कॉफ़ी से। सर्दियाँ आ चुकी हैं और चाय के अलावा कॉफ़ी लवर्स कौन कौन है यहाँ पे आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। अच्छा, आ, मेरे पास ना बीटर नहीं है कॉफ़ी बनाने के लिए, तो बहुत सी रेसिपीज़ जो है ना यूट्यूब पे विंटर जैसे ही स्टार्ट होता है ना कॉफ़ी की आने लग जाती हैं नोटिफिकेशन। तो यूट्यूब पे ये बहुत इस टाइम Viralvideo जा रही थी, कॉफ़ी की रेसिपी जा रही थी वायरल। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं ये ट्राई करूं और आप यकीन करें मैंने आधा चम्मच कॉफ़ी का लिया, एक चम्मच मैंने चीनी का लिया और उसके बाद मैंने इसके अंदर एक चम्मच जो है गर्म पानी का ऐड करके, और ये चाय वाली जो होती है, हम लोग इसको पौनी भी बोलते हैं, कोई लोग इसको छन्नी बोलते हैं, आप क्या बोलते हैं आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। बस इसके साथ इसके ऊपर इस तरह से मैंने इसको गोल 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 बीट करती गई और आप देख सकते हैं देखते ही देखते इसका कलर भी चेंज होता गया है। और उसके बाद आ, मैंने एक चम्मच जो है फिर गर्म दूध का भी इसके अंदर ऐड किया था और बस एक चम्मच गर्म पानी और एक चम्मच गर्म दूध, उसी से जो है ना ये इतनी अच्छी कॉफ़ी मेरी बन गई थी कि मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये मैंने बनाई है। और अब इसको मैंने थोड़ा कम टाइम ऐसे बीट किया था, अगर आप ज़्यादा टाइम करेंगे तो ये फुल क्रीमी कॉफ़ी बन जाएगी। तो अभी बस ये बन रही है, अब मैं इसके अंदर डालूंगी एक चम्मच गर्म दूध का और उसके बाद रिज़ल्ट आपके सामने होगा। ये मैंने बीच में वीडियो को थोड़ी देर के लिए जो है स्टॉप किया था, उसके बाद अभी मैंने दोबारा स्टार्ट की है। यहाँ पे आप देखें कितनी अच्छी यहाँ पे कॉफ़ी बन के रेडी हो गई है। और आप यकीन करें सिर्फ तीन से चार मिनट, सिर्फ इतना टाइम मुझे लगा, इससे ज़्यादा मुझे टाइम भी नहीं लगा और ये आपके सामने बन के रेडी हो गई है। बहुत ही मज़े की कॉफ़ी। अगर आपने ट्राई की है तो आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है और अगर नहीं की ट्राई तो आज आपने ज़रूर ट्राई करना है और आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना भी है कि यार वाकई मज़ा आ गया, ज़िंदगी आसान हो गई है जो कॉफ़ी लवर्स हैं ना उनके लिए तो स्पेशली। यहाँ पे जो कॉफ़ी बन के रेडी हो गई है और आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और मुझे अपने कमेंट बॉक्स में बताना है। तो बस यहाँ पे भी टाइम रात का एक डेढ़ बज रहा था जिस टाइम हमने कॉफ़ी बनाई थी और पी थी। और ये वाला क्लिप तब का है जब मैं शादी में गई थी। शादी से आने के बाद जो है मैंने रात को लेट नाइट जो है कॉफ़ी बनाई थी और हम दोनों मियाँ बीवी ने मिलकर जो है पी थी। और अभी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ नेक्स्ट डे मॉर्निंग। आज ही मुझे अपनी फ्रिज साफ़ करनी थी। मैंने रात को ही जो है ना फ्रिज बंद करके रख दी थी और मैंने लास्ट टाइम फ्रिज उम्रे पे जाने से तीन दिन पहले साफ़ की थी। जब मुझे हैदराबाद जाना था ना उससे एक दिन पहले मैंने साफ़ की थी, क्योंकि मेरा यही था कि मैं जा रही हूँ और अपने पीछे से फ्रिज वगैरह जो है ना साफ़ करके जाऊँ। और अभी रात को मैंने फ्रिज बंद कर दी हुई थी, सुबह तक जो है सारी बर्फ़ भी मेल्ट हो गई हुई थी और सुबह उठते ही फटाफट जो है ना मैंने चिकन भी निकाल लिया था, क्योंकि रात को फ्रीज़र में तो चिकन फ्रीज़ था लेकिन सुबह तक जो है ना हल्का हल्का वो भी अब मेल्ट हो गया हुआ था। तो मेरा यही था कि इससे पहले चिकन ख़राब हो जाए मैं उसको बना लूँ पका लूँ, तो जल्दी से जो है ना बस वो भी बनाऊँगी, chickenkarhai बनाऊँगी। बाकी इसके अलावा चिकन में जितना भी सामान था वो सारा मैंने बाहर निकाल दिया हुआ था और अब वही सामान रखना है जिसकी ज़रूरत है, जिसकी ज़रूरत नहीं है वो मैं फेंक दूँगी। और बहुत बहुत मेहनत ली थी इस दफ़ा मेरे किचन किचन कह रही हूँ, फ्रिज ने साफ़ होने में बहुत ज़्यादा मेहनत ली थी। और सच बताऊँ ना, जब मैं उम्र पे गई थी तब अपना पूरा घर जो है ना मैं नीट करके गई थी और जब मैं वहाँ से वापस आई थी फिर दस दिन के बाद मैं वापस हैदराबाद अपने ससुराल चली गई थी, तो बीस इक्कीस दिन मेरे वहाँ पे गुजरे थे। आप यकीन करें, जब तक औरत घर में ना हो, अपने घर को साथ साथ साफ़ ना रखे, ड्रॉ, फ्रिज, अलमारी, कबर्ड्स, तब तक आपका जो घर है ना वो नीट नहीं रहता। और औरत का घर में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप यकीन करें, मैं जब से आई हूँ ना, मैं तब से लेकर अब तक अपना घर ही साफ़ कर रही हूँ और मुझे ऐसा फ़ील हो रहा है जैसे अभी भी मेरा घर बहुत गंदा हुआ हुआ है। मैं कोने पता नहीं कहाँ कहाँ से मैं गंद निकालती हूँ और उसके बावजूद मुझे ऐसा लगता है जैसे अभी तक मेरा घर साफ़ नहीं हो पा रहा। सिर्फ आप कह लें कि महीना घर से बाहर रहने की वजह से जो है ना सारा निज़ाम जो है ना उल्टा सीधा हो गया हुआ था। और मुझे तो आज बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी कि फ्रिज का स्टार्ट कहाँ से लूँ, किस तरह साफ़ करूँ। वो तो शुक्र अल्लाह पाक का मेरे हस्बैंड जो है उन्होंने काफ़ी मेरी हेल्प करवाई। उन्होंने मुझे कहा कि जितनी भी शेल्फ़ है ना जो फ्रिज के अंदर लगी हुई है ये आप मुझे पकड़ा दो, इनको मैं आपके साथ मिल के वॉश करवा देता हूँ। तो बस साथ साथ वो भी लगे हुए थे। और अभी यहाँ पे जो है ना आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट सारा फ्रिज साफ़ हो गया। ये जितनी भी शेल्फ़ें हैं बाहर निकाल के इनको अच्छी तरह जो है साफ़ किया था गर्म पानी के साथ और उसके बाद जो है इनको ड्राई की, अब यहाँ पे लगा दी है। तो अभी इंशाल्लाह इंशाल्लाह ग्रॉसरी भी करूँगी एक दो दिन तक और उसके बाद जो है ना फ्रिज के अंदर सारी चीज़ें सेट करूँगी। अभी कुछ भी मैंने फ्रिज में नहीं रखा और ग्रॉसरी जितनी भी मेरी थी वो भी मैंने बस ख़त्म करने की की है, क्योंकि मेरा यही है कि मैं फिर से दोबारा से जो है ना एक साथ ही ग्रॉसरी भी डाल लूँ। यहाँ पे जी चिकन जैसे कि मैंने आपको बताया फ्रीज़ था, तो थोड़े से पानी के अंदर ही मैंने चिकन ऐड करके इसको बॉयल होने दिया और जैसे ही वो चिकन मेरा गल गया और पानी ड्राई हो गया तो उसके अंदर मैंने ऑयल ऐड कर दिया, लहसुन अदरक की पेस्ट ऐड कर दी, हरी मिर्च ऐड कर दी और उसको अच्छी तरह मैं भून लूँगी। और मेरे पास सिर्फ टमाटर भी दो से तीन ही थे, वो भी छोटे साइज़ के। मैंने कहा चलो आज गुजारा कर लेती हूँ क्योंकि वेजिटेबल्स भी आने वाली थी, सब कुछ आने वाला है। और इसके अंदर जो मैंने वो टमाटर भी इस तरह से ही कट करके <laughs> मैंने ऐड कर दी हैं। तो बस जल्दी से जो है ना इसको भी ढक्कन दे के ढक दूँगी और उसके बाद जो है ना ये भी गल जाएंगे, फिर चम्मच के साथ इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। chickenkarhai भी बस जल्दी जल्दी बनाऊँगी और शुक्र अल्लाह पाक का सारे काम जो है ना एक साथ हो जाते हैं। बस स्टार्ट लेने की देर होती है, वरना उससे पहले तो बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा होता कि कहाँ से काम होगा, कैसे होगा। बंदा जो है ना अच्छा खासा पज़ल हो जाता है। और आजकल तो मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे काम करते हुए ना कुछ ज़्यादा ही मैं घबरा रही हूँ, क्योंकि सर में सर में कह रही हूँ, जहन में ना एक बहुत ज़्यादा बोझ होता है कि यार यहाँ भी जाना है, ये भी काम करना है। क्योंकि सुबह उठते जो है घर का काम और उसके बाद फिर मम्मा की तरफ जाना, वहाँ पे शॉपिंग और भी बहुत से काम है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं आपको आगे जाकर बताऊँगी कि वो कौन से काम है, इंशाल्लाह बहुत जल्द बताऊँगी। टमाटर जैसे ही मेरे यहाँ पे मेल्ट हो गए थे, अच्छी तरह भुन गए थे, इसके अंदर मैंने फिर एक से डेढ़ चम्मच chickenkarhai मसाले का ऐड किया और उसके बाद दो से तीन चम्मच जो है मैंने दही की ऐड कर दी हैं। और अब इसको मैं धी, धीमी आंच पे रख दूंगी कि मसाला अच्छी तरह रेडी हो जाए, क्योंकि चिकन तो ऑलमोस्ट गल चुका हुआ था। तो बस chickenkarhai की बस सिंपल सी रेसिपी थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। इस तरह इस तरह से भी अगर आप चिकन बनाएंगे ना तो बहुत बहुत मज़े का बनता है। अच्छा, बहुत से लोग ना मुझे कह रहे हैं कि आप लोग मार्केट जाते हैं और आप लोग शॉपिंग किए बगैर वापस आ जाते हैं। तो उनको मैं ये बताती चलूँ कि हम माँ बेटियों को बिल्कुल भी आदत नहीं है फ़ज़ूल में बाज़ारों में जाने की, मार्केट्स घूमने की। हम तभी मार्केट्स में जाते हैं जब हमें कुछ लेना होता है। जब मैंने फ़र्स्ट वीडियो अपनी अपलोड की थी शॉपिंग की, तो उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमने ब्राइडल का ड्रेस जो है उसका ऑर्डर दिया था। अब वो ख़रीद के नहीं लाना था, हमने अनस्टिच ड्रेस नहीं लिया, हमने ऑर्डर दिया है जिसको बनने में टाइम लगता है, महीना डेढ़ महीने का टाइम होता है और उसके बाद आपको वो ड्रेस मिलता है। और जब मैं दोबारा गई थी, लिबर्टी मार्केट गई थी, तो वहाँ पे भी मैंने अपने वलीमे के ड्रेस का जो है ऑर्डर देना था। बस हमने पसंद किया, देखा और और ऑर्डर दे दिया। तो इस तरह से ही जो है ना हम ऑर्डर पे कपड़े बनवा रहे हैं। हम ये रेडीमेड या सिले सिलाए काम वाले हम कपड़े वैसे नहीं ले रहे, ऑर्डर देते हैं तो उसके बाद ही जो है ना एक डेढ़ महीने बाद आपको कपड़े मिल जाते हैं। तो मैं आपको शॉपिंग खाक दिखाऊं जब मेरे हाथ में कुछ नहीं है। और बाकी मुझे वैसे भी मुनासिब नहीं लगता कि आप पहले से ही अपनी चीज़ें दिखा दो और जब आपका एक स्पेशल डे होगा उस दिन जब आप पहनो तो वो फिर मज़ा ही नहीं रहता। जो चीज़ पहन के अच्छी लगती है ना वो वैसे समटाइम दिखाने में अच्छी नहीं लगती। इसलिए सबको मैं यही बोलूँगी कि एटलीस्ट अपनी चीज़ जो है ना बनवाता रेडी करके तैयार होकर ही दिखानी चाहिए, वरना आपको पता है यहाँ पे हर तरह के लोग हैं यूट्यूब के ऊपर। मैं किसी को वो गलत नहीं बोल रही, हर किसी की अपनी अपनी नेचर होती है, हर किसी की अपनी अपनी चॉइस होती है, तो हर कोई अपनी चॉइस के मुताबिक ही जो है आपको बोल रहा होता है। तो अगर आप अपना ड्रेस पहले से अगर किसी को दिखा दें और अगर वो बोल दे कि ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, बेशक आपका वो ड्रेस दस पंद्रह हज़ार बीस हज़ार का है, किसी एक कमेंट से आपकी दिल आज़ारी हो जाए और बाद में आप अपने फंक्शन पे वो ड्रेस ही ना पहन सके, तो बेहतर यही है कि अपना ड्रेस रेडी करवाओ और फंक्शन वाले दिन ही पहनो, ताकि कोई एटलीस्ट आपका दिल तो नहीं दुखाएगा ना। इसलिए मैंने अभी अपना कोई भी ड्रेस नहीं दिखाया। और बाकी जो राय थी, बाकी जो मशवरा था मैंने आप सबसे किया, आप सबने मुझे कहा अपना वेडिंग ड्रेस पहने, तो इंशाल्लाह मैं वही पहनूंगी। यहाँ पे जी आदम का रूम जो है बस सेट हो रहा है। बाकी जितना भी काम था आपको पता है हमारे घर के बाहर लॉन है, उसकी वजह से जो है घर के अंदर सेम भी आ जाती है और पंजाब साइड में ये सेम वाला मसला बहुत ज़्यादा है दीवारों में। तो बस अभी वो काम इसने सारा सेट करवाया है। अब इंशाल्लाह इंशाल्लाह आज ही जो है इसके पेंट भी रूम का स्टार्ट हो जाएगा। Washroom का काम इसका चल रहा था वो भी हो रहा है। साथ साथ जो है ना सारे काम इसके चल रहे हैं और बाज़ार के काम भी चल रहे हैं। और हनी हमारे साथ शॉपिंग करने इसलिए नहीं जाती क्योंकि उसके बच्चे हैं, वो थोड़ा दूर भी रहती है हमारे घर से, फिर आना, टाइम निकालना, जाना काफ़ी ज़्यादा जो है ना उस पर टाइम लग जाता है, इसलिए उसके लिए पॉसिबल नहीं होता। तो आज का व्लॉग मैं यहीं पे दी एंड करती हूँ। अगर आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा हो तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है और लाइक करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को मत भूलिएगा। किसी को मेरी कोई भी बात बुरी लगी हो तो उसके लिए माज़रत। अब मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।